नमस्कार दोस्तों, आज हम चने की फसल के ऊपर लगने वाली इल्लियों के इलाज के बारे में बात करेंगे, क्योंकि चने की फसल में सुंडियों और इल्लियों का प्रकोप बहुत ही ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलता है। यदि किसान मित्र इन कीटों का इलाज समय पर नहीं करेंगे तो बहुत ज़्यादा नुकसान देखने को मिल सकता है। आधी से ज़्यादा फसल को इल्लियाँ चौपट या कहें कि चट कर जाती है। मेन इल्लियाँ सेमिलुपर और तंबाकू इल्ली चने की फसल को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। यह दोनों इल्लियाँ चने की प्राथमिक अवस्था से अंतिम अवस्था तक देखने को मिल जाती है। यह इल्ली दलहनी फसलों के अलावा अन्य फसलों को भी नुकसान पहुंचाती है। यह इल्लियाँ चने की स्टार्टिंग पोजीशन में पौधों की पत्तियों को चबाना शुरू कर देती है एवं उनकी शाखाओं को खाना शुरू करती है, जिससे क्लोरोफिल की प्रोसेस रुक जाती है। अगर फूल आने की स्टेज से पहले हमने इसका नियंत्रण नहीं किया तो यह फूलों को भी खा जाती है और फल लगने की अवस्था में फलों को भी खा जाती है और चने की घेटी को खोखला बना देती है और इससे नुकसान बहुत ज़्यादा होता है। यह कीट चने के अलावा दूसरी दलहनी फसलों जैसे तुअर, मसूर, उड़द, मूंग, सोयाबीन की फसलों में भी पाई जाती है। इसके नियंत्रण के लिए हमें सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे लंबे समय तक किसान भाइयों को इल्लियों से सुरक्षा मिलती है। इसके नियंत्रण हेतु किसान भाई मार्केट से कोई भी अच्छी ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड का उपयोग कर सकते हैं। कुछ इंसेक्टिसाइड की बात करें जैसे कि fmc की कोराजन, Bayer की फेम और फेनोस क्विक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर बायो इंसेक्टिसाइड की बात करें तो pasura की D3 एवं oshnic की mocktail का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। fmc के कोराजन की बात करें तो इसमें टेक्निकल होता है क्लोरांट्रानिलीप्रोल अठारह दशमलव पाँच प्रतिशत। यह ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड है जो बहुत सारी इल्लियों को एक साथ मारता है। इसे हम साठ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से उपयोग कर सकते हैं। इसका रिजल्ट 15 से 25 दिन तक देखने को मिलता है। अगर कीमत की बात करें तो साठ एम एल का पैक मार्केट में आपको आठ सौ पचास रुपये के आसपास मिल जाएगा। अब Bayer के फेम की बात करते हैं तो इसमें टेक्निकल फ्लूबेंडामाइड उनचालीस दशमलव पैंतीस प्रतिशत होता है। यह भी एक सिस्टमिक और ब्रॉड स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड है जो एक साथ कई प्रकार के इल्लियों को मारता है, जैसे सेमिलुपर ईल, अमेरिकन ईल एवं तंबाकू ईल। इसके डोज की बात करें तो यह पचास एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे कर सकते हैं। एवं कीमत की बात की जाए तो इसका पचास एम एल का पैक नौ सौ पचास रुपये के लगभग मिल जाता है।
फेम का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो Bayer के फेनोस क्विक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। फेनोस क्विक में फ्लुबेंडामाइड आठ दशमलव तैंतीस प्रतिशत और डेल्टामेथ्रिन पाँच दशमलव छप्पन प्रतिशत होता है, जो इंसेक्ट को सिस्टमिक तरीके से एवं तुरंत खत्म करता है। फेनोस क्विक फेम से सस्ता मार्केट में मिल जाएगा। डोज की बात करें तो 100 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से फेनोस क्विक का स्प्रे किसान भाई कर सकते हैं, जो पाँच सौ रुपये के आसपास मार्केट में मिल जाता है। अगर किसान भाई बिना केमिकल के इंसेक्ट को कंट्रोल करना चाहते हैं तो वो organic product pasura crop care के D3 एवं oshnic क्रॉप साइंस के mocktail का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह दोनों सिस्टमिक तरीके से ही कार्य करते हैं एवं लंबे समय तक कीट को नियंत्रण करके रखते हैं। D3 के कंटेंट की बात करें तो किसान भाइयों, स्क्रीन पर आप इसका कंटेंट देख सकते हैं जो पूरी तरह से ऑर्गेनिक है। अगर mocktail की कंटेंट की बात करें तो यह भी पूरी तरह से ऑर्गेनिक है, जो समुद्री शैवाल जैसे केल्प, लेमिनारिया, सारगेसन आदि के अर्क से तैयार की जाती है। D3 और mocktail की डोज की बात करें तो दोनों को सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल करना चाहिए। एवं कीमत की बात करें तो D3 और mocktail दोनों का सौ एम एल का पैक सात सौ रुपये के आसपास मार्केट में मिल जाता है। तो किसान भाइयों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अगर पसंद नहीं आया हो तो डिसलाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना, अपनी फसल और पर्यावरण का ख्याल रखिए। धन्यवाद।